Welcome welcome welcome. जी हाँ, दिल से सबको वेलकम, लेकिन सबसे ज़्यादा जिसको वेलकम है वो है बरसात, सावन। हाँ हाँ, यानी सर्दियों की पहली पहली बारिश। जी हाँ, टिप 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 टिप। जनाब, हमारे इलाके में तो सर्दियों की पहली बारिश हो चुकी है। अब आप लोग बताएं कि आप लोगों के इलाके में सर्दियों की पहली बारिश हुई है या नहीं हुई? लाजमी आप लोगों ने हमारे साथ शेयर करनी है ये बात, ठीक है ना। हमारे यहाँ तो जब तकरीबन सुबह के कोई चार का टाइम था या साढ़े चार का, मेरी आंख जब खुली है तो मुझे आवाज़ आई है ज़ोर से टिप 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 की। तो जब मैंने गौर किया तो मुझे पता चला, ओए ये तो बारिश हो रही है। और जनाब बारिश हो रही थी तो सोचा कि चलें आज इसी पे एक वीडियो बना लेते हैं। हालांकि मेरे पास वीडियोस अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हैं पड़ी, लेकिन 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 ये है कुछ न्यू टॉपिक, क्योंकि कब से बारिश नहीं हुई थी और जब लास्ट टाइम बारिशें हुई थी तो तब बारिशें नहीं थी, अल्लाह माफ़ करे, तब बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था। आप सबको पता है ना कि वो सैलाब की भी मतलब उसमें पोजीशन बन गई थी और बहुत नुकसान हो गया था, जानी माली सब कुछ। बस अल्लाह माफ़ करे। लेकिन सर्दियों में ये पहली बारिश बहुत लाज़मी होती है, क्योंकि इससे ना थोड़ी सी बीमारियां कम हो जाती है, थोड़ी सी सर्दी की जो है ना वो एक यूँ कह ले कि हद, उसको एक हद लग जाती है। अब आगे तो मैं कोई साइंसदान की बच्ची नहीं हूँ कि मैं इसकी अफादियत भी बता दूँ सर्दियों और गर्मियों की बारिशों का, लेकिन जो मतलब थोड़ा बहुत है नॉलेज वही बता रही हूँ। खैर, तो आप सबको अच्छा ये फिर कहोगे कि आज फिर हाथ दिखा रही है। जी हाँ, हाथ इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि मैंने सोचा है कि चलें लास्ट वीडियो भी आप लोगों ने सिर्फ मेरे हाथ की पसंद की है, ये कोई तुक्के वाला, और जो मतलब मैं फेस दिखाऊँ तो आप लोगों को पसंद नहीं। नहीं नहीं, मजाक कर रही हूँ, आप लोग फेस को भी तो देखते हो ना। <laughs> अच्छा, ये मैं आपको दिखा रही हूँ बालण। क्या है बालण? जी हाँ, एक तो होता है ना बालो, बच्चों को कहते हैं मेरे ख्याल में पंजाबी में बाल, सराइकी में भी बोलते हैं तो बालो बालो बालो, लेकिन ये है बालण। बालण दो तरह का होता है, वो है छिटियाँ यानी कपास की जो होती है ना, चुनाई करके जो उसकी वो बच जाती हैं लकड़ी, ये वो है, और ये है टाली। तो ये हमारे घर, चूँकि हमने पिछला अपना पोर्शन जो है ना वो खाली करके उसकी भराई वगैरह की है, आप लोगों ने लास्ट वीडियो हमारी देखी होगी, तो वो उस वजह से ना फिर इस घर में, इस पुराने घर में शिफ्ट करनी पड़ी है। तो फिर इस वजह से जब हमने शिफ्ट की है यहाँ पे, तो अब इसको हम कभी कभी यूज़ करते हैं, ज़्यादा यूज़ नहीं करते। जब तंदूर पे हमें रोटी बनानी पड़ती है तब हम इसको यूज़ करते हैं। तो सोचा कि चलें आप सबको भी दिखा दें, बता दें और आप लोगों को आसमान के भी नज़ारे करवा दें। देख लें देख लें देख लें, ये हमारा सुहांजना मोरिंगा, हाँ हाँ, लोग तरस जाते हैं इसको खाने के लिए। ये हमारा छोटा छोटा मोरिंगा, ये हमारे खजूर खड़े हैं, खजूर खजूर खजूर, डेट्स। तो फिर हम आ जाते हैं बालन की तरफ। <laughs> जहाँ से बात शुरू की थी वहीं पे बात ख़त्म होगी, बात है सीधी। तो अभी तो मतलब ये फ़र्स्ट बारिश हुई है। देखें, खान तो बहुत खुश है क्योंकि गंदम के लिए कहते हैं कि बहुत फ़ायदा मंद है और बाकी चीज़ों के लिए भी है, ज़ाहिर बात है। और ख़ान कल भी तकरीबन पानी लगाता रह गया था और आज भी उसकी बारी थी पानी लगाने की, लेकिन खान साहब खुश है कि शुक्र है ज़मीन मतलब थोड़ी तर हो गई है, ज़्यादा बारिश नहीं हुई, तर हो चुकी है, मतलब आज पानी लगाने की बारी नहीं है। तो खान साहब तो हैं खुश, तो जब वो खुश हैं तो फिर ज़ाहिर बात है हम भी खुश हैं जनाब। दिल का धड़कन से अलहदा तो नहीं किया जा सकता। तो अभी मैंने सोचा कि चले आप सबके साथ थोड़ी सी एक वीडियो शेयर कर दी जाए। बेशक इसका ना टाइम लिमिट ही कम हो जाता है, लेकिन ये है कि चले न्यू अपडेट है। अच्छा, आप सब ने बताना है कि आप सबके इलाके में बारिश हुई या नहीं। आज का मेरा ये सवाल है आप सबसे। वीडियो तो देख लेते हो लेकिन बीच में ना डंडी मार देते हो। अब मैंने आप सबकी ना एक रग पकड़नी है, आप सबकी चोरी पकड़नी है और आप लोगों ने मुझे बताना है कि आप लोग मुझे इस सवाल का जवाब दें, किस किस के इलाके में बारिश हुई है। जिसने मुझे सही जवाब दिया मैं समझ जाऊंगी ये रेगुलर और कंप्लीट डब्ल्यू टी देने वाले लोग हैं। बात है सीधी। ओके, तो तब तक के लिए मुझे दें आप लोग इजाज़त, मिलेंगे फिर एक और अच्छी सी वीडियो के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।